वेक्टर एनालिसिस में STOKE'S THEOREM का एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है verify STOKE'S THEOREM for the vector field F vector is equal to this over the upper half surface of x square plus y square plus z square is equal to one bounded by its projection on the X Y plane. तो सबसे पहले इसका डायग्राम बनाते हैं। लिखा है upper half of the surface this, ये एक स्फीयर की इक्वेशन है, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। अगर इस स्फीयर को बनाएं तो कुछ इस टाइप से बनेगा, लेकिन उसका हमें अपर हाफ लेना है। तो अपर हाफ क्या हो जाएगा, कुछ इस टाइप से हो जाएगा। अपर हाफ ये हुआ जिसकी इक्वेशन ये हुई x square plus y square plus z square is equal to one, bounded by its projection on the X Y plane. और ये जो सर्किल है सी से ये पूरा वॉल्यूम जो है बाउंड हो रहा है, इसी पे हमें STOKE'S THEOREM को इस वेक्टर फील्ड पे वेरीफाई करना है। पहले STOKE'S THEOREM क्या होती है, STOKE'S THEOREM में हम सिंगल इंटीग्रल को हम डबल इंटीग्रल में चेंज कर लेते हैं। यानी अगर इस कर्व से अगर कर्व के along F vector dot D R vector निकालना हो तो कैसे निकालते हैं, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, over the surface curl of F vector, curl of F vector dot D S vector. मतलब ये होती है STOKE'S THEOREM। इससे काफ़ी इजीली कर सकते हैं। अब इसे हमें वेरीफाई करना है, यानी कि इसकी वैल्यू निकालनी होगी, इसकी वैल्यू निकालनी होगी, दोनों को बराबर करना, बराबर आना चाहिए। तो हम पहले आर एच एस की वैल्यू निकालते हैं। आर एच एस क्या है, integration of curl of F vector, यानी del cross F vector dot D S vector. अब यहाँ पे कर्ल ऑफ एफ वेक्टर को अलग से निकाल सकते हैं। कर्ल ऑफ एफ वेक्टर क्या हो जाएगा, curl of F vector I cap J cap K cap, यहाँ कर्ल है del by del x, del by del y, del by del z, और यहाँ एफ, एफ वेक्टर क्या है, two x minus y, two x minus y हो गया, माइनस वाई जेड स्क्वायर है तो यहाँ माइनस वाई जेड स्क्वायर और नेक्स्ट टर्म है माइनस का वाई स्क्वायर जेड। अब इसे थोड़ा सॉल्व करते हैं।
तो क्या आ जाएगा, आई कैप इसका इसके साथ कितना आ जाएगा, माइनस टू वाई जेड, इसका इसके साथ यानी कि प्लस का टू वाई जेड आ जाएगा, माइनस जे कैप इंटू इसको इसके साथ लेंगे तो क्या आ जाएगा, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, इसको इसके साथ लेंगे ये भी ज़ीरो बना देगा, प्लस के कैप इंटू इसको इसके साथ लेंगे तो ज़ीरो बना देगा और इसको इसके साथ लेंगे तो माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस वन ये आ जाएगा। बेसिकली ये भी ज़ीरो है और ये, ये इससे कट गया, ये, ये ज़ीरो हो गया, तो खाली के कैप बचा, यानी कर्ल ऑफ एफ वेक्टर क्या आ गया, खाली हमारा के कैप आया। इसे सिंप्लीफाई करते हैं आर एच एस को। Over the surface S curl of F vector क्या है, के कैप, और डी एस वेक्टर क्या होगा, N cap dot D S. अब अगर इस सरफेस का हमें डी एस वेक्टर निकालना हो जो कि बाउंडेड बाय this curve, तो एन कैप उसका निकालने का तरीका हम लोग जानते हैं। एन कैप इसका कैसे निकालेंगे, एन कैप होता है del phi divide by mod of del phi, और यहाँ पे फाई क्या हो जाएगा, X square plus Y square plus Z square minus one, ये लिख सकते हैं। अब डेल फाई क्या होगा यहाँ पे, मतलब एन कैप अगर निकालें इसका तो क्या हो जाएगा, del phi divide by mod of del phi, और फाई की वैल्यू क्या है, X square plus Y square plus Z square minus one. इसको करते हैं आई कैप, इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं तो खाली टू एक्स बचेगा, प्लस जे कैप वाई के रिस्पेक्ट में two Y plus K cap Z के रिस्पेक्ट में तो टू जेड आएगा, divide by mod of del phi, modulus of del phi अगर इसका निकालना हो तो क्या होगा, आई जी के कोफिशिएंट का स्क्वायर को ऐड करना होगा, तो यानी कि यहाँ पे कितना आएगा, फोर एक्स स्क्वायर, इधर फोर वाई स्क्वायर, इधर फोर जेड स्क्वायर आएगा। थोड़ा और सिंप्लीफाई इसको करते हैं, फोर को कॉमन कर लिया तो बा-, बा-, ऊपर बाहर आया दो, दो से दो कट गया तो क्या आ गया, I cap plus J cap plus K cap divide by root of X square plus Y square plus Z square, यानी कि वो क्या है, ये वन होगा। तो हमारा एन कैप की वैल्यू क्या आ गई, I cap plus J cap plus K cap. अब डी एस वेक्टर को हम किसमें प्रोजेक्ट करेंगे, इस सरफेस को हम कहाँ प्रोजेक्ट कर रहे हैं, एक्स वाई प्लेन पे, तो इसका क्या हो जाएगा, N cap dot D S, D S क्या होगा, D X D Y upon mod of N cap K cap, ये आ जाएगा उस ओवर द सरफेस एस। इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या आएगा, over surface S double integral N cap क्या है, I cap plus J cap plus K cap, तो खाली क्या बचेगा हमारे पास, एन कैप क्या है, I cap plus J cap plus K cap. अगर इसे डॉट प्रोडक्ट इसके साथ निकाल देंगे तो खाली वन बचेगा, और एन कैप के कैप तो ये तो वन बचेगा, बाकी क्या बचा D x D Y over the surface S that is projected on X Y plane. तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये जो रीजन है वो एक सर्किल के एरिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये जो डबल इंटीग्रल होगा डी एक्स डी वाई, जिसकी रेडियस क्या है वन। तो आंसर क्या आ जाएगा पाई आर स्क्वायर, आंसर आ गया पाई। अब अगर हम, हम एल एच एस को लेते हैं, यानी without using this STOKE'S THEOREM, तो हमें नॉर्मल मेथड से एल एच एस की वैल्यू निकालनी होगी, वो निकालते हैं, अगर इसके बराबर आ जाती है तो हमारी STOKE'S THEOREM जो है वो वेरीफाई हो जाएगी। अब एल एच एस क्या है, एल एच एस है कर्व के along F vector dot D R vector निकालना है। अब हमें सी की वैल्यू निकाल पता है, कर्व क्या है, ये जो सर्किल है, एफ वेक्टर हमें पता है, वैल्यू सिंपली पुट करते हैं यहाँ पे। एफ वेक्टर क्या है, two x minus y into I cap minus Y Z square into J cap minus Y square Z into K cap, ये है। डॉट डी आर वेक्टर क्या होगा, D x I cap plus D Y J cap plus D Z K cap along the curve C. इस कर्व सी के अलोंग क्या है, Z is equal to zero है, तो इसे सिंप्लीफाई करते हैं। अगर z is equal to zero होगा, डी एक्स का इसके साथ लेंगे two x minus y into D x, इसको इसके साथ लेंगे, लेकिन z is equal to zero है तो वो जीरो हो जाएगा। उसी तरीके डी जेड को इसके साथ लेंगे, लेकिन z is equal to zero होगा तो उसका इंटीग्रेशन जीरो हो जाएगा पूरा। तो हमारे पास खाली ये टर्म बचा और हमें इस ये इंटीग्रेट करना है along the curve this, that is the circle. तो या तो एक तरीका तो यहाँ पे ये हो जाएगा कि y की वैल्यू हम x square plus y square is equal to one इस सर्किल पे, ये जो सर्किल की इक्वेशन है ये एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस, एक तरीका तो ये हो जाएगा कि इसमें y की वैल्यू रख दें और सिंगल वेरिएबल में आ जाएगा और x की लिमिट फिर लगा देंगे, तो उससे सॉल्व कर सकते हैं। और दूसरा तरीका क्या हो जाएगा, इसको पोलर कोऑर्डिनेट पे चेंज कर सकते हैं।
यानी कि इसमें कोई जो पॉइंट होंगे एक्स के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, एक्स के हम लिख सकते हैं आर कॉस थीटा, यानी ये कॉस थीटा हो जाएगा, और वाई की वैल्यू साइन थीटा। इसको सब्सटीट्यूट कर सकते हैं यहाँ पे। तो क्या बनेगा हमारा यहाँ पे, अलोंग the curve सी, या यहाँ थीटा के टर्म में आ जाएगा। तो टू इंटू एक्स, एक्स की वैल्यू क्या है कॉस थीटा, माइनस वाई की वैल्यू क्या है sine theta, into d x, d x की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस का साइन थीटा डी थीटा। तो यहाँ क्या लिखेंगे minus sine theta into d theta. Theta की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो से पाई की वैल्यू पाई तक जाएगा, जीरो से टू पाई तक जाएगा। और इसे अब सिंप्लीफाई किया जा सकता है। इसको क्या लिख सकते हैं, थीटा की वैल्यू जीरो से two pi minus sine two theta, क्योंकि two sine theta cos theta minus sine two theta हो जाएगा, और plus sine square theta d theta. तो इसे अगर सॉल्व करते हैं तो साइन टू थीटा का तो क्या हो जाएगा minus cos two theta divide by two, यानी कि ये हो जाएगा यहाँ पे cos two theta divide by two, और थीटा की लिमिट कहाँ जाएगी जीरो से टू पाई। और नेक्स्ट इसको क्या लिख सकते हैं one minus cos two theta divide by two. इसे इंटीग्रेट करते हैं तो क्या आएगा वन बाई यानी theta by two minus minus one by two है, वन बाई टू लिख देते हैं, प्लस ये नीचे क्या आ जाएगा फोर, और कॉस टू थीटा का साइन टू थीटा, इसमें लिमिट क्या जाएगी थीटा की वैल्यू जीरो से टू पाई। अब इसमें लिमिट लगाते हैं तो अब देखो इसमें लिमिट लगाएंगे तो क्या होगा cos four pi by two, तो ये तो वन हो जाएगा, माइनस कॉस जीरो तो ये भी वन हो जाएगा, तो ये one by two minus one by two तो ये तो जीरो हो जाएगा टोटल। इधर का देखते हैं अगर इसमें टू पाई तो पाई बचेगा, इधर ये पूरा जीरो हो जाएगा, साइन एनी पाई वो जीरो होता है, और जीरो अगर लगाएंगे तो वो तो पूरा जीरो हो जाएगा। खाली यहाँ पे क्या बचेगा हमारा पाई। और हमने जो STOKE'S THEOREM की मदद से निकाला था इसकी वैल्यू, तो वो भी हमारी पाई निकली थी, और जो नॉर्मल मेथड से अलोंग कर्व सी इंटीग्रेट किया है तो उससे भी हमारी वैल्यू पाई निकली है, यानी कि L H S R H S दोनों बराबर हैं और।